तो बाज़ार वाला प्रिजर्वेटिव्स वाला milk maid क्यों लाना जब हम घर में ही इतना अच्छा milk maid बना सकते हैं? तो करना कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है इसकी रेसिपी। दूध बच जाए आपके पास तो बनाइए milk maid. लीजिए एक कढ़ाई, उसमें ऐड करिए एक किलो मिल्क। मैं 1 litre मिल्क का बना रही हूँ। जो भी आपके पास है, गाय का, भैंस का, डेयरी का, आप कोई भी मिल्क यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ लिया है 1 litre मिल्क और उसमें ऐड कर दिया है 400 ग्राम्स शुगर और उसे मैं अब अच्छे से स्टर कर रही हूँ। जब तक चीनी यहाँ पिघल नहीं जाती है तब तक हमें इसे स्टर करना है, ऐसे ही नहीं छोड़ना है। तो कंटिन्यू स्टर करने के बाद अब यहाँ चीनी बिल्कुल मेल्ट हो गई है और जब ये मेल्ट हो जाए तब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे सिम और इसे पकाएंगे। तो यहाँ ये ध्यान रखना है, मैंने चीनी जब ऐड की थी जब दूध में एक उबाल आ गया था। अब हम गैस को सिम कर देंगे और जब ये मिल्क हाफ से कम रह जाए तब तक हमें उस कंसिस्टेंसी का इसे पकाना है, ये ध्यान रहे। और बीच-बीच में हम इसे स्टर करते जाएंगे। तो आप ये भी ध्यान रखें कि दूध को हमेशा स्टील की या लोहे की कढ़ाई में उबालिए, एल्यूमिनियम में बिल्कुल मत उबालिए। अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सोडा। गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है और मैं इसमें 2 पिंच अराउंड सोडा ऐड कर रही हूँ और इसे कंटिन्यू हिला रही हूँ। देखिए कितना फ्रॉदी सा झाग इसमें आ गया है और ये मिल्क का टेक्सचर भी चेंज होता जा रहा है, ये और लाइट और फ्लफ़ी हो रहा है। इस स्टेज पे मैंने गैस फिर से ऑन कर दी है जस्ट थोड़ी सी देर के लिए, और जैसे ही ये हमने यहाँ इसे विस्क कर लिया है स्पून से ही, तो मैंने गैस को वापस टर्न ऑफ कर दिया और इसे ठंडा कर लिया है। बिल्कुल ठंडा होने पे ये और भी थिक हो जाएगा। तो ये milk maid हमारा रेडी हो गया है। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही रखिएगा क्योंकि फ्रिज में रखने के बाद ये थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। बिल्कुल वो बाज़ार में आता है ना जैसे गाढ़ा वाला कंडेंस्ड मिल्क, तो इसे बना के रखिए। इस 1 litre मिल्क से मेरा ये इतनी क्वांटिटी का milk maid बन के रेडी हुआ है। तो बाज़ार से मत लाइए, बनाइए घर में और इन्जॉय करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।